नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल में कुछ दिनों पहले ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 314 किलोमीटर लंबे expressway का उद्घाटन किया था, जो इसके बाद वायुसेना के विमानों ने उस सड़क पर लैंडिंग की। साथ ही यूपी देश का सर्वाधिक expressway वाला राज्य भी बन गया है। expressway की पटकथा में उत्तर प्रदेश ने अपना नाम सुनहरे अक्षरों में दर्ज करवा लिया है, जिसके बाद अब बारी Bihar की है, क्योंकि जैसे ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश को Purvanchal expressway की सौगात दी, वैसे ही Bihar में ये सवाल उठने लगे थे कि यहाँ ऐसी सड़कों का निर्माण कब होगा, क्योंकि नीतीश सरकार Bihar में सड़कों के जाल को बिछाने में लगी रहती है। ऐसे में विपक्ष का यही सवाल है कि Bihar में यूपी के तर्ज पर कब ऐसी सड़क का निर्माण होगा। हाल ही में expressway नहीं होने को लेकर लोजपा रामविलास के अध्यक्ष चिराग पासवान ने सवाल पूछे थे कि यहाँ ऐसी सड़क क्यों नहीं है। उन्होंने सीएम नीतीश कुमार से पूछा था कि 15 साल राज करने के बाद ऐसे expressway के लिए उन्हें अभी और कितना समय लगेगा, जिसको लेकर अब Bihar के पथ निर्माण मंत्री nitin naveen ने इस बात का जवाब दे दिया है। उन्होंने इसको लेकर घोषणा की है कि Bihar में भी expressway के निर्माण की योजना बनाई जा रही है और जल्द ही इस पर काम शुरू कर दिया जाएगा। यानी कि अब expressway की इबारत Bihar में भी लिखी जाएगी। पथ निर्माण मंत्री nitin naveen की तरफ से दिए गए बयान को सुने तो उन्होंने साफ कहा है कि Bihar का पहला expressway Patna से Kolkata के बीच बनाया जाएगा। Bharatmala phase 2 में Bihar की जिन सड़कों को शामिल किया गया है उसमें expressway भी है। सबसे खास बात यह है कि यह Purvanchal expressway जैसा ही होगा। nitin naveen ने इसके आगे कहा है कि Patna में बन रहे रिंग रोड का काम भारतमाला के फेज 1 के तहत चल रहा है। काम पूरा होने पर Purvanchal expressway के जैसी सड़कें Patna में भी देखने को मिलेगी। मिली जानकारी के अनुसार भारतमाला 2 के तहत Patna Kolkata एक्सप्रेस के निर्माण Bihar शरीफ के बाद पूरी तरह से नहीं होगी और Patna से Kolkata expressway Bihar की पहली सड़क होगी जो एक्सप्रेस रिस्ट्रिक्टेड होगा, यानी कि बीच में कोई भी वाहन यहां देखने को नहीं मिलेगी। यह Patna बख्तियारपुर फोर लेन होते हुए बख्तियारपुर रजौली से निकलेगा। नालंदा से इसका अलाइनमेंट अलग हो जाएगा, जिसके बाद जिस रास्ते से यह रोड आगे बढ़ेगा उस पर अभी कोई सड़क नहीं है। वहीं अगर हम Purvanchal expressway की बात करें तो इससे Bihar को भी काफी फायदा मिलने वाला है, जिसके तहत राजधानी दिल्ली से पूर्वांचल के आखिरी छोर तक सीधी कनेक्टिविटी हो जाएगी। इसके अलावा यूपी के साथ Bihar का भी रास्ता आसान होगा। इतना ही नहीं, Purvanchal expressway को गाजीपुर से Bihar को जोड़ने के प्रस्ताव पर भी काम चल रहा है, जिसके बाद अब उम्मीद यही की जा रही है कि बिहारवासी भी जल्द ही expressway का लुत्फ उठा सकेंगे। हालांकि आज के इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।